हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के क्लास में। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं आपकी english की किताब का दूसरा चैप्टर। दूसरे चैप्टर का नाम है Lost Spring. ये कहानी है बच्चों से रिलेटेड, गरीबी से रिलेटेड कि किस तरीके से जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उन्हें मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत करते करते उन्हें क्या होता है, काम करना पड़ता है। छोटे बच्चों को कोयले की खदान में ले जाया जाता है, वहाँ पे काम करना पड़ता है, या चूड़ियाँ बनाने वाला होता है फिरोजाबाद में, वहाँ पे काम करवाना पड़ता है। और बच्चों के भी कुछ सपने होते हैं, ठीक है, उन सपनों को अधूरा रह जाते हैं वो सपने, और बच्चे लगातार काम करते करते वो सपनों को भूल जाते हैं और ज़िंदगी में बहुत पीछे रह जाते हैं। इसी के ऊपर ये कहानी है Lost Spring. एक्चुअल में बच्चे अपने बचपन का जो बसंत है उसे खो देते हैं और इसीलिए इसका टाइटल है Lost Spring, ठीक है। इस पूरे चैप्टर में दो कहानियों की बात की गई है, ठीक है। पहली कहानी क्या है? पहली कहानी है sometimes I find a rupee in the garbage, यानी इसमें यह कह रहा है कि कभी-कभी इसकी जो टाइटल है इसे थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। टाइटल यह है कि समटाइम्स यानी कभी-कभी, I find a rupee यानी मुझे मिल जाता है कोई रुपया, इन the garbage का मतलब कूड़े में। तो ये क्या कहानी है यार, कूड़े में रुपए मिलने की क्या कहानी है? तो ये इसका पहला पार्ट है, जरा समझिए। इसमें जो राइटर है वो बातचीत करती है। क्या बातचीत करती है राइटर? राइटर बातचीत करती है एक लड़के से, और लड़के से बातचीत कर रही होती है। वो एक्चुअल में क्या करता है, जो हम लोग जिन्हें बांग्लादेशी बोलते हैं, ठीक है, तो कूड़ा बीनते हैं, तो वो कूड़ा बीनने वाला होता है, ठीक है। तो वो जा रहा होता है डेली, वो देखती है कि ये लोग कूड़ा बीन रहे हैं, डेली उन्हें कूड़ा बीनते हुए देखती है। तो वो क्या करती है, उनकी लगभग जान पहचान हो जाती है। तो एक बार वो जाती है उस लड़के से पूछती है, राइटर है हमारी जो, वो लड़के से पूछती है कि ये बताओ कि हम डेली देखते हैं कि जो भी लोग होते हैं, जो भी कूड़ा डालते हैं, तुम तुरंत कूड़ा जाके बीनने लगते हो, तो तुम्हें इसके अलावा कोई काम नहीं है क्या? तो वो बातचीत उनसे होने शुरू होती है। फिर वो बताता है कि हम जो है यहाँ पे डेली इसमें कूड़ा बीनते हैं, यही हमारा काम है। फिर वो क्या कहती है, फिर वो कहती है क्या तुम स्कूल नहीं जाते हो? तो फिर वो मुस्कुरा के कहता है कि क्या स्कूल क्या जाएंगे, और कुल मिला के जो है स्कूल यहाँ पे कहीं पे है ही नहीं पड़ोस में, तो हम स्कूल जाएंगे क्या, अगर होता तो ज़रूर जाते। तो वो मजाक में कहती है अगर हम स्कूल खोल लें तो तो वो कहता, फिर वो खुश हो जाता थोड़ा सा चमक, क्योंकि उम्मीद लगती है कि हाँ चलो हम भी पढ़ पाएंगे। तो वो कहता हाँ हाँ ज़रूर खोलिए स्कूल, हम आपके स्कूल में ज़रूर आएंगे। इस तरीके से बातचीत होती है और वो वहाँ से चली जाती है, ठीक। फिर क्या होता है, कुछ समय के बाद ऑथर फिर आती है और वो लड़का उन्हें देख के ही भागते हुए उनके पास आता है और उनसे कहता है कि क्या आपका स्कूल तैयार हो गया? लेकिन एक्चुअल में उसने तो मजाक में कहा था, उससे तो कभी बात ही नहीं हुई थी कि कुल मिला के स्कूल कोई खोलेगा या नहीं खोलेगा। तो वो अपने आप में थोड़ा सा शर्मा जाती है कि हमने इन बच्चों से वादा कर दिया और हम स्कूल नहीं खोल पाए। फिर वो उनसे थोड़ी बहुत और बातचीत करती है, उनसे पूछती है तुम कूड़ा क्यों बीनते हो, इतनी बातचीत हो जाती है। तो उनसे नाम पूछती है, उसका नाम होता है साहिब आलम। अब साहिब आलम का मतलब होता है किसी देश का साहब, ठीक, किसी राज्य का राजा। तो वो कहती है कि इस बच्चे को इसके नाम का अर्थ नहीं पता है, कि अगर इसे नाम का अर्थ पता चल जाएगा तो शायद इसका नाम पर से विश्वास उठ जाएगा कि ये सोचेगा बताओ देश का राजा और हम कूड़ा बीनते घूम रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा निराश राइटर भी थोड़ा सा होती है। और फिर उसके साथ के जो जितने भी बच्चे होते हैं वो सारे वहीं पे घूमते हैं, तो उनसे बातचीत होती है और वो देखती धीरे धीरे उसकी और राइटर की कोऑर्डिनेशन बन जाता है। तो वो राइटर डेली देखती है कि ये बच्चे आते हैं कूड़ा बीनते हैं, तो इस तरीके से वो उन्हें कूड़ा बीनते हुए देखती है। और कूड़ा बीनते हुए देखने के बाद चार पांच बच्चे पूरे गिरोह होता है, उनसे सबसे पूछती है कि हाँ भाई आपने जूते क्यों नहीं पहने हुए हैं। तो ये लोग क्या होते हैं, अपनी गरीबी नहीं दिखाना चाहते, इनके पास कोई ना कोई बहाना होता है। इनसे पूछा जाता है भैया कूड़ा क्यों बीनते हो, तो ये लोग कह देते हैं कि हमारा तो खानदानी, हमारे यहाँ परंपरा है कि मेरे पिताजी ने कूड़ा बीना, फिर दादाजी ने कूड़ा बीना, अब हम भी कूड़ा बीन रहे हैं। तो ये ये नहीं कहते कि हम गरीब हैं, हमारी मजबूरी है, बल्कि वो लोग ये कहते हैं कि हमारे यहाँ परंपरा है, तो कहीं ना कहीं ढक देते हैं। फिर वो कहते हैं जूते क्यों नहीं पहनते हो, तो वो कहते हैं कि जूते कौन पहनेगा, ठीक जूते तो बेकार की चीज़ है। कुछ लोग, कुछ बच्चे होते हैं वो कबाड़ बीन रहे होते हैं, नंगे पैर होते हैं, तो वो कहते हैं जूते कौन पहनेगा। कुछ लोग होते हैं वो पहने तो होते हैं लेकिन अलग अलग मेल के जूते पहने होते हैं, कोई अलग पहना हुआ, कोई अलग। तो इस तरीके से वो देख रहे होते हैं कि कुल मिला के किस तरीके से कहानी बदल रही है और किस तरीके से खेल बदल रहा है, ठीक। तो कुल मिला के वो देखती रहती है कि कितने सारे गरीब बच्चे हैं और उनसे बातचीत करती, इन्हीं को देखते हुए याद करती है कि एक बार पंडित जी थे कोई, उन पंडित जी का एक लड़का था, वो पंडित जी का लड़का क्या करता है, मंदिर के बाहर जाके डेली प्रार्थना करता है कि हे भगवान हमें जूते दिलवा दो। उसके बाद जूते नहीं थे, तो उसने देखा कि उन्हें जूते मिल जाते हैं, तो वो सोचती है लेकिन इन्हें जूते कौन दिलाएगा, ये लोग कहाँ प्रार्थना करेंगे, इस तरीके से चलता रहता है। फिर ये जो लड़का होता है साहिब, इसे टेनिस खेलने का शौक होता है। टेनिस समझते हैं आप, टेनिस होता है, खेल है, तो टेनिस खेलने का शौक होता है। एक बार ये कोर्ट के बाहर लोग टेनिस खेल रहे होते हैं और ये खड़ा हुआ देख रहा होता है। इसकी गंदी सी शर्ट होती है, नेकर होता है छोटा सा पतला सा, और उसके नीचे ये टेनिस वाले जूते पहना होता है। तो वह इनकी, उसे आश्चर्य होता है इसके बाद टेनिस वाले जूते कहाँ से आए। तो वह इनके पास आती है और इससे कहती है कि तुम्हारे पास टेनिस वाले जूते कहाँ से आए। तो ये कहता है एक अमीर आदमी था, उसे बिल्कुल भी शर्म नहीं आती। वो कहता है एक अमीर का लड़का था, उसे लगा कि इसमें टेनिस के जो जूते हैं बिल्कुल नए हैं, बस जरा सा छेद था इसमें, तो उसके लिए तो ये बेकार थे, अमीर लोग तो फेंक देते हैं। तो बोले कि जो है कुल मिला के हमारे लिए, उसने कहा आप ले लो, तो हमने ये ले लिए और अब कुल मिला के हम इसे पहन रहे हैं। लेकिन हमें शौक बहुत है टेनिस खेलने का, लेकिन हम कभी अंदर नहीं जा पाएंगे क्योंकि लोग हमें तो क्या भिखारी समझते हैं, कूड़ा बीनने वाला समझते हैं, हम कभी अंदर नहीं जा सकते हैं। तो इस तरीके से बातचीत होती है। ये रहने वाले कहाँ के थे, ढाका का रहने वाला था। कहाँ का, ढाका यानी बांग्लादेश का। और वहाँ पे ये बताता है कि बाढ़ वगैरह आ जाती है तो कुल मिला के इसके खेत वगैरह बर्बाद हो जाते हैं, इसीलिए ये लोग ढाका से छोड़ के दिल्ली यानी दिल्ली आ गए होते हैं, ठीक है। फिर आखिरी में ये लोग जाते हैं, उनके परिवार से बातचीत करते हैं, मतलब राइटर जो है वो कहती है चलो तुम्हारे परिवार से मिलेंगे, तो ये उनकी दादी के पास जाती है। और जब दादी के पास जाती है तो दादी कहती है कि हम लोगों के लिए जो है ये कूड़ा सोने से कम नहीं है, ठीक। यहाँ पे दो बातें हैं, बोले जो हमारे जो बड़े लोग हैं उनके लिए कूड़ा सोना है, क्यों, कभी उस कूड़े में एक रुपया मिलता है, कभी दो रुपये मिलते हैं, कभी दस रुपये भी मिल जाते हैं, कभी बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं कूड़े के लिए। तो जो बड़े लोग हैं उनके लिए बिल्कुल सोना है और हमारी पूरी परंपरा, हम इसी को कूड़ा बीन के हमारा पूरा परिवार चलता है, हम तो मेरे लिए तो यही सब कुछ सोने से कम नहीं है। सोना समझते हैं गोल्ड। और जो बच्चे हैं उनके लिए ये आश्चर्य की चीज़ है। तो जैसे कोई पूछे कि कूड़ा क्या है उन लोगों के लिए, तो जो बच्चे हैं उनके लिए आश्चर्य की चीज़ है, अरे यार कूड़ा बीना इसमें से एक रुपया निकल आया, अरे कूड़ा बीना इसमें से दो रुपये निकल आया, अरे कूड़ा बीना इसमें से दस रुपये निकल आया। तो इस तरीके से क्या कहते हैं, वो जो उनकी दादी माँ कहती है कि बड़ों के लिए ये किसी सोने से कम नहीं है और बच्चों के लिए क्या है, बच्चों के लिए जो है ये आश्चर्य की चीज़ है। तो इस तरीके से हम लोग कूड़ा बीनते हैं और अपना काम पूरा करते हैं। और वहाँ पे जहाँ पे हमारी फसल थी, जहाँ बर्बाद हो जाती थी, वहाँ पे हमें खाना नहीं मिल पाता था, तो अब हमें यहाँ पे खाना मिल रहा है, तो जैसे भी चल रहा है वैसे हम चला रहे हैं। इस तरीके से राइटर की आंखें भी भर जाती हैं। और ये पहला पार्ट है इस कहानी का, इसमें दिखाया गया कि कितना गरीब है और कितने गरीब बच्चे छोटे छोटे जिन्हें कूड़ा बीनना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है सब, ठीक है। इसका जो सेकेंड पार्ट है वो पार्ट है when I drive a car, ठीक। अब ये drive, I want to drive a car, यानी मैं एक कार चलाना चाहता हूँ। तो पहले वाले में क्या था, पहले वाले में जो उसे रुपए मिलते हैं उसमें बताया गया था कि कूड़े में रुपए कैसे मिलते हैं, वो टॉपिक था। अब दूसरा टॉपिक क्या है, दूसरा टॉपिक है कि मैं कार चलाना चाहता हूँ, या मैं कार का, यहाँ पर एक दूसरा लड़का है मुकेश, ठीक है। अब वो मुकेश क्या करता है, मुकेश की बड़ी इच्छा है कि वो ज़िंदगी में मैकेनिक बनेगा। क्यों? क्योंकि वो गाड़ियाँ को निकलते हुए देखता है, फोर व्हीलर निकलते हुए देखता है, तो मुकेश की ख्वाहिश है कि वो फोर व्हीलर बनाने चलाने वाला सीखेगा और एक दिन मैकेनिक बन के वो खुद भी गाड़ी चला के देखेगा कि कैसी लगती है, ठीक है। तो मुकेश से फिर राइटर की बात हो रही है। मुकेश क्या करता है, उसके जितने भी परिवार वाले हैं वहाँ वो फिरोजाबाद में रहने वाला है। फिरोजाबाद में चूड़ियों का बहुत बड़ा बाज़ार होता है, ठीक है। तो फिरोजाबाद में चूड़ियों का बाज़ार है, तो उसकी जो दादी हैं, उसके जो बाबा हैं, जो भी उसके परिवार वाले हैं, वो सारे के सारे क्या करते हैं, चूड़ियों का काम करते हैं, चूड़ियाँ काटते हैं। और ये मुकेश भी क्या करता है, चूड़ियों का काम करता है, ये भी स्कूल वगैरह नहीं जाता है, ठीक है। और साथ साथ कोशिश करता है कि एक दिन हम भी कामयाब होंगे और कामयाब होने के बाद मैकेनिक बनेंगे, मैकेनिक का मतलब कार चलाएंगे हम भी, मेरा सपना है, ठीक है। तो ये राइटर की जब उससे बातचीत होती तो वो कहती है कि जो है हमारा सपना है, ठीक। तो सपने की बात ज़रूर करते हैं, लेकिन फिर राइटर उससे पूछती क्या तुम्हारा एरोप्लेन बनाने का सपना तो नहीं है? तो वो शर्मा जाता है क्योंकि एरोप्लेन तो कम निकलते थे, लेकिन गाड़ियाँ बहुत सारी निकलती थी, तो उसने नहीं नहीं हम एरोप्लेन नहीं, हम केवल कार ही देखना चाहते हैं। लेकिन सच्चाई ये थी कि शायद उसे भी पता था कि ज़िंदगी में ये सपना शायद पूरा ना हो पाए, क्योंकि जो बहुत गरीब लोग हैं वो क्या करेंगे। तो राइटर उनसे मिलने की इच्छा करती है। तो राइटर जब उनके साथ उनके घर जाती है तो मालूम क्या होता है, उसका एक बहुत सारे अंधाधुंध जैसे नहीं झुग्गी झोपड़ियाँ होती हैं, जैसे बांग्लादेशी रहते हैं आप देखते होंगे, तो उस तरीके के लोग थे, वो सारे घर होते हैं टूटे फूटे। फिर जाती है वो आगे, आखिरी में उसे एक मकान मिलता है, ठीक, और एक हिलता हुआ दरवाज़ा होता है लोहे का, बिल्कुल ढीला ढाला सा, तो ढीला ढाला दरवाज़ा होता है। जब ढीला ढाला दरवाज़ा होता है तो उसमें घुस जाती है। घुसने के बाद उसमें एक बहू होती है, ठीक, बहू का मतलब उसके जो भाई होते हैं उनकी दुल्हन होती है, दुल्हन का मतलब उनकी बीवी यानी दुल्हन। तो वो क्या करती है, वो खाना बना रही होती है और बहुत कम एज में ही उस पर बहुत जिम्मेदारी आ गई होती है। क्या उसे वो वहाँ की बहू भी थी, किसी की भाभी थी, ठीक, फिर उनके बूढ़े बाबा थे तो उनकी यानी बहू भी थी, तो उन्हें पर्दा भी करना था। जब वो आते थे तो पर्दा करती थी, कहीं कोने में छुप जाती थी, ठीक है, फिर सबको खाना बना के खिलाती थी और इतना सारा चूड़ियों का काम होता था, वह चूड़ियों का काम भी करती थी, ठीक। तो इस तरीके से बातचीत होती थी।
और राइटर वहाँ भी जाती है तो पूछती है जाके उनसे, जो बूढ़े वाले लोग होते हैं उनसे पूछती जाके, उनकी दादी से पूछती कि क्या पोजीशन है। तो उनकी दादी बताती कि यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे इतनी सी बात है, हमें ज़िंदगी में मिला ही क्या है, हमें एक ये बूढ़ा सा पति मिला जो हमारे लिए कुछ कर नहीं पाया, सिर्फ चूड़ियों के अलावा इसे कुछ आता नहीं है। तो इस तरीके से बातचीत होती है, बाकी हमें तो कुछ नहीं आता है, ठीक है, और हमने तो ज़िंदगी भर चूड़ियाँ बनाई हैं, हमारे बच्चे भी चूड़ियाँ बनाई हैं। यानी वो छुपाना चाह रही है अपनी जो भी कमियाँ, वो आगे नहीं बढ़ना देना चाह रही। वो क्या करी, हमारे खानदान में सबने अगर चूड़ियाँ बनाई हैं तो हम भी चूड़ियाँ ही बनाएंगे, कोई ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ेगा। जो उनके बाबा होते हैं, मतलब वही बूढ़े वाले, वो कहते हैं हमने ज़िंदगी में कुछ किया ही नहीं, जो कुछ किया अपने बच्चों के लिए किया, और ये एक मकान बना दिया हमने, ठीक, भले ही टूटा फूटा है लेकिन कम से कम हम लोगों के छत पे सर तो है, सॉरी सर पे छत तो है। तो इसका मतलब क्या है, वो बताते हैं कि जो हमने ज़िंदगी में केवल एक मकान ही बनाया, ठीक। तो वो मकान की बात करते हैं इस तरीके से। फिर वो क्या करता है, वो लड़का भी काम कर रहा होता है, बहुत ज़्यादा काम करता है, लेबरी करता है। तो कुल मिला के ये जो पूरी कहानी है, ये बच्चे जो हैं छोटे छोटे बच्चे जिनसे काम कराया जाता है। हालांकि अब एक कानून है, सबको पता है कि आप बाल मजदूरी नहीं करा सकते, जिनकी एज अट्ठारह साल से कम है, अगर कोई शिकायत कर देता है कि भैया ये हमसे काम करवा रहे हैं तो आदमी को जेल भी जाना पड़ सकता है। लेकिन ये सब कहने की बातें हैं, पेपर में हवाई बातें हैं, कहीं ना कहीं आप देखिए दुकानों पे छोटे छोटे बच्चे काम कर रहे हैं, हज़ार हज़ार पाँच पाँच सौ रुपये उनसे काम करवाया जा रहा है और बहुत ज़्यादा मेहनत कराई जाती है, और वो बेचारे बच्चे जो है जितना उन्हें मिलना चाहिए उन्हें मिल नहीं पाता है, वो स्कूल से पढ़ाई से दूर रह जाते हैं। उनके बहुत छोटे छोटे सपने होते हैं, कोई कोई कार चलाना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है, कोई ज़िंदगी में बहुत आगे जाना चाहता है, लेकिन वो ज़िंदगी में आगे नहीं जा पाते हैं और बेचारों के सपने वहीं रह जाते हैं। तो ये पूरा जो चैप्टर है, किस तरीके से बच्चों के जो सपने हैं वो चले जाते हैं, किस तरीके से बच्चों का जो बचपन है वो बर्बाद हो जाता है, उसके ऊपर इस पूरे में डाला गया और दो पार्ट में यह बताया गया था। पूरा चैप्टर आपको समझा दिया गया है। इसी तरीके की कहानी के लिए हमारे चैप्टर्स को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि बाकायदा प्लेलिस्ट वाइज आपको पूरी कहानियां यहाँ पे मिल रही हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।